देखा क्या? नहीं देखा भाई तेरे को देखा की नहीं? नहीं देखा भाई अरे यह कैसी है यार किसी को नहीं देख रही है अर्जून रेटी किसी को नहीं देखता है अर्जून रेटी को लोग देखते हैं मैं वेट करूँ नहीं सम्झा अब उसने देखा क्या? नहीं देखा भाई क्या रहे आज भी बंक पारा मेरी जान के लिए तू भी पूइट आउट है क्या तू मैं भी उसी के लिए तू भी उसी लड़की के लिए थोड़ा तो शरम कैर कितना भी ट्राई कर ले मिलेगी एक कोई ना अला वे फिरो लाक्श्मी माता की तरह है ना होपी है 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 थे हैं है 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 इस आजवे है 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 थोट तो कि अ अब था है है यह भी है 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 एके फिरहेें शोहां बमस्डाइब इंवा कि बमस्पाइब हुए तो लिए घुए एइ एए एए यह वाद गहने सुंदरता तो बढ़ाती है लेकिन हाथसा होने से बचना चाहिए है खयाल रही है ठीक है लेकिन तो हाई कर्थेक अरे आजा अरे रिजल्ट है और तू यहां क्या कर रहे है क्यों तू फेल हो गया क्या फर्स्ट क्लास से पास हो गया भाई तो चलो फिर पार्टी मनाते हैं अरे बेटा चल आजा जल्दी तेरी सब पर तेल लगाना है स्कूल जाने का टाइम हो गया है तो अगर ऐसे बैठा रहा तो कैसे चलेगा पढ़ लिखकर बढ़ा अफसर बनना है ना तो स्कूल में जाकर अच्छे से पढ़ाई करना हां क्यों सुबसुबस शुरू हो गई क्या पड़ो पड़ो बोल कर उसका धिमाग मत खराब करो अरे मेरा बेटा किसांद का बेटा है मेरी तरह किसानी करेगा कलेक्टर नहीं बनेगा हां क्या बेटा अरे बेटा सबलके नमस्ते बेटा सुबसुआरे बेटा से चैसा रामलु तुससे कुछ पूछना है अमां जो पूछना है पूछिए बकरी कैसी होती है बकरी काली भी होती है और वैसे सफेद भी होती है साहब रामलू काली होती है सफेद होती है मैं यह नहीं पूछ रहा हूं कैसी होती है तू बता रहे हैं आप नर और मादा की बात कर रहे हैं तुम लोग को समझ में आ गया ना बकरी जन्तू होती है खूटे में बंदी है तो उसकी नहीं तो हमारी समझ गया ना तुम लोग दादा जी मैं कॉलेज या क्या आती हूं ठीक है वेटी जा लो गिल लो रामलू यह पैसे तुम्हारी पूती के पढ़ाई के लिए है हाँ साथ ऑची बात है हमारी समय मुझा सबत करें जो आजाने मैं जो चोड़ा यहां जो पांग आपकर दो ऑन्हाएं मालिक अपनी किट्पी पेस करके मैसे चुका तुम्हें, तुम्हें बोलो, मैसे चुका तुम्हें, तुम्हें बोलो, मैसे चुका तुम्हें, मालिक, मैंने कर्दा दे के तुम्हारी मदद की थी, अब तेरे बेटे को काम दे के इसकी मदद कर रहा है, मालिक, छोड़ दो, मा मालिक उसे चूट जो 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 अरे यह किताब मेरी लिए कि दूए जो आट मैं सीनियर हो पीए तो मैंने क्या कान दर पूल लगाया हुआ है अपने आहां से कैसे बचुएंगी यह बगवान तो ही मेरी रक्षाकर मुझे बचा जें यह तो मुद्व ही प्यार करती है मैं मैं इसे मुझे दिलादों प्रसाथ चड़ाओंगा आपे, आपे मैं इसे प्यार करती है मैं इसे प्यार करती है यह बीच में कहां से आपकार और है तू मुझे से प्यार करती है मेरी जां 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 मेरी जां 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 अब ये भीच में आकर सेटिंग खराब कर दी कौन है तू कहा से आये अरे तुझे मेरी वाली पसंद आई गया मेरा प्यार छीनने का अधिकार तुझे किस ने दिया हम इतने सालों से इसके पीछे पढ़े और ये तुछ से कैसे पढ़ गई मैं पुतले की तरह खाड़ा क्या है बोला मुझे पढ़े कुछ अधिकी अधिक्ता अधिक्ता एक तुछ तुछ थे आधिकता है एधिक्ता ने कम आने लाएं। भाई अमारी लवर किसी और को चाहने लगी है भाई अब एक कैसी बखवास कर रहा है तू तोह नहीं है भाई इस बार दो लांखर परकलो भाई बाकी का जलती दे दूँगा देख लड़का देखने में मस दिख रहा है ना कि दो में एक अड़कर और लड़के को लेकर जाए हाई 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 दी अब दो दिन से कहां थे दिखाई नहीं कुछ नहीं थोड़ा सा तमाशा हो गया था कल सुबा मंदर जाएंगे हां कार्तिक का महिना ना बहुत अच्छा लगेगा ठीक है ना बहीं सारी बात बताऊंगी अच्छा इसे यहां रखता है यह मंदिर 500 साल पुराना है अच्छा बहुत शक्ती है इसमें हाई इस मंदिर के बारे मेरी मा बता रही थी अच्छा कल जो तमाशा हो वो उसके बारे में बताऊ रही थी ठीक है ठीक है मैंने बताया था ना कुछ लड़के रोज मेरा पीछा करते हैं हाँ बताया था क्या हुआ उनके साथ अब वह मेरा पीछा नहीं करेंगे कैसे पुझी दी क्योंकि जैसे मैं जानती तक नहीं थी उसे I love you कह दिया अरे किसी लड़की ने I love you बोल दिया तो तुमने यकीन कैसे कर लिया पता नहीं उसकी आखों में कुछ तो था बेचारा है ना वो हां तुने सही का उस बेचारी पर दीदी को कित्ती दया आ रही है ठीजी मुझे उस पर दया क्यों आएगी उसके साथ चो भी हो मुझे क्या मेरा उससे कोई लेना देना नहीं अगर तुबारा वो लड़का दिखा तो तो उसे सारी बोल दूंगी सवाल अब तेरा बैट टाइम श्रू हो गया तुझे भी अल्ट बेस्ट क्योंकि तुभी उसे बर्दाश्ट करेंगी कि अब कि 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 मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी कुछ पास्नल है कि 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 एक मिठा मुझे बहुत टेंशन हो रही है अब सारी उमीदे तुमसे वह लड़का मान जाना चाहिए यहां प्लीज अब दुर्गा मा उनमें बहुत शक्तियां पता है कि तुम्हें ठीका लगाऊं हम कि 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 उस दिन से मुझे ठीक से नीन नहीं आ रही है कि मुझे उमीद है कि तुम मेरी हालत समझ रहे होगे कि उस दिन मैंने तुम्हें तुम्हें ऐसे ही आल लव यू कह दिया था प्रॉमिस ऐसे ही कह दिया सॉरी हां अगर तुम्हें मुझे डाटना है तु डाट सकते हो मैं तुम्हें क्यों डाटूंगा आल्रेडी मैं तुम्हारे प्यार में गिर चुका हूं कुछ कहें भी ना जा रहे हैं अभी क्या भी माफी देने की ज़रूरत नहीं है यह पेपर पूचा में रखा गया था इस पर साइन कर तो मैं वहां रख दूंगी फिर मा जो चाहेंगी वही होगा पता है दुर्गा मा की वज़े से मेरा उन गधों से पीछा चूटा था पूर्गा है वह भी तुम्हारी वज़े से इसलें तुम मुझे अच्छे लगते हो I love you. Thank you. Same to you. क्या कहा तुमने? तुम मेरे दिल को भागई हु. मैं तुमसे प्यार करता हूं. तुरग माद yang trauma, यह भी ibadha nuny on. ढूंचामा थांक य। तुर्गा मता, हमारे प्यार की साक्षित तुम ही हो थाई, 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 तें दें थाई, थाई थाई, थाई, ऐसे, ऐसे नहीं बेटा ओके, फिर से करते हैं थाई, थाई, तिदिदिद थाई थाई, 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 तिदिदिद थाई अभी आती हूँ यहाँ क्यों आये हो? उस दिभ मैंने तुम्हे ऐसे यालव यी बोल दिया था, उसके लिए सॉड़ी कहा न अब मेरा पीछा क्यों करें तुम उन गधों में से तुम भी ये गधे हो ये तुमने साबद कर दिया एक मिनिट मेरी बात तो सुनो एक तो तुमने आयलो भी नहीं बुला मैं तुम्हें माफ नहीं कर रहा हूं और सॉरी साइन करके देता हूं माता के पास चढ़ा दूगी कितनी नौटंगी करती है यलो अब खुश हूं मा देखो ना इसको इसकी प्लेट दो ना को पानी पुरी चाहिए या नहीं मेरे सामने नाटक नहीं जो भी है उधर बताओ माधे माधा के मंदिर में यह सब बाणना सही मनत है माधब यह इतनी पाऊर्फूल होती है बच्चे आट महीने के होते ही बोलना शुरू कर देती है तुने तो छह मेंने में भी शुरू कर दिया था बोलो नàngpektatori में परेशान कर रहा है अभी रहने दो उस माता से ज़्यादा पाउरफुल तो तुम लगती हो बाई कार्ते नाश्ता तो करके जा इससे पहले 25 आउट हो गए थे यह 26 वाभी एकदम से आउट तुम्हारे हिसाब से मैं कट हो गया तुम्हारा लगी नंबर है आठ यह कैसे हुआ पच्चीज जो पीछे पड़े थे वो सारे आउट हो चुके थे तुम्हारे पीछे पड़ा गया नहीं नहीं वह तो दुरका मा की इच्छा थी तुम्हें मिलाकर 26 हुए तू प्लस एक्सेट मेरा लगी नंबर है मतलब माता की कृपा से तुम्हारे लगी नंबर में मैं भ तुम्हें जैसा सोच रही हो वह लगी नंबर मैं हूँ नहीं ओके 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 तुम्हें जैसा बोला मैं कट हो जाता हूँ ओके ना देखो भाई चार बियर दो लगपीस दो सिग्रेट जल्दी ले करके आजाओ जल्दी ले के आना ठीक है सर भाई तुम्हारी लव स्टूरी अभी कहां तक पहुंची अरे उसने फॉस्ट टाइम टश किया यार अरे वाग क्या बात है वैसे यहां अमलेट बहुत मस्त मिलत यह चानवर लोग बोलेंगे हैं अरे पीकर जोस में आ जाते हैं इस सब यहां कॉमन है ओ छोटू तुझे तो पता है पीने वाले कैसे होते हैं बच्चे को लेकर जाए यहां से भाई या बैट जो बैट जो टेंशन मतलो इंजॉय करो मैं उसको सब्जा दूँगा है किया थार्दिक पहले तुने उसे नी किया है कि यह चोटू है । इसके साथ तो नहीं होगँ में नहीं है ने लोग तो यह अच्छा बच्चा है इसके साथ दुबारा ऐसा नहीं होगा हम देख लेंगे बार का लाइसन्स मिल गया तो काफी नहीं है रूल्स भी होने चाहिए अपने बाउस को बोलो उस पर अमल करने के लिए कल सुबार वापस आउंगा यह बच्चा अपने खर पर होना चाहिए समझ गया ना समझ गया भाई कि भाई भाई ने उद्धार कितना लिया था पांच लाग भाई आज कितना हुआ पैसा तेरा बाप भरेगा जा भाई भाई इसकी हालत देखकर लगता नहीं है कि पैसे भर पाएगा आपको यह पादिल बढ़ा करना होड़ेगा तुने कहा था मैं भगवान के समान हूँ अब भगवान ही तुझे रास्ता दिखाएगा है हसाल और ब्याज के तौर पे इसके बीवी बच्चों को मेरे पास लेगा मामा जी आब है अब है अब है अब है अब है अब बाइब दो रात को बाहर में जिसने अंगामा किया था वो लड़का आया है एक काम कर उसको अंदर लेके जा मैं अभी आता है ठीक है भाई बाई रात में ओनर की पिशाद निकल गई सोच लो चाइल लेबर पुलिस केस यह सोच के ही उन्होंने बच्चे को उसके घर पहुंचा दिया थैंक यू अरे थैंक यू मुझे बोलना चाहिए तर रात को नशे में कुछ बोल दिया होगा तो उसके लिमाफ करना ठीक है अगले हथते तेरी शादी है सर पे इलेक्शन है भाई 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 मेरी घरवाले का छोड़ दो भाई भाई ये सब क्या है बोल वो लड़का फिर साय था भाई उसके आता ही मुझे फोन क्यों नहीं किया उसने फोन करने का मौका ही नहीं दिया भाई तो फिर सोच का रहा हो तुम लोग उसर रूम में ले जाकर ठोक दो सारा हीरोईजम निकल जाएगा भाई वो गलियों में खिलना खिलना टाइप का लड़का नहीं है भाई वो बहुत बहादुर है अच्छा तुवो इतना बहादुर है भाई उसका स्टाइल ही अलग है भाई नहीं है हमारा एक धंदा है जो हमारे खिलाब खड़ा हुआ वो खत्म हो गया वो लड़का भी कोई बड़ी बात नहीं है कभी कभी छोटा काटा भी हमारे लिए मुश्किलें खड़ी कर देता है तुमारे दादा जी मुझसे एक बात कहते थे समुद्र में जब लहरे आती है तब सामने खड़े मत रहो जोग जाओगे तो उपर से निकल जाएगी चोटा सा लॉजिक है बस यूजिक है कर दो कि अदे तक अरे आड़ एंची क्वालिटी खराब हो गई तेज आड़ कर दीआ विलकुल एजी कर दिया विलकुल जीना नीची कर दो मैं अ कर दो तो घुर दो, बाजए दो कर दो मालेक, वो हमारे आदमी का पीछा करते हुए, यहां तक आगया है दन्दे के लिए आया है तो उपर वेज दे, नहीं तो बाहर का रास्ता दिखा दे, उस बच्चे को यहां उपर क्यों लेकर आयो, बच्चे को लेकर क्या जाएगा, खरीद है उसे अपने तीन लाख में, खरीदने के लिए वो कोई समान है या तुम्हारे बाप का मान है, हाँ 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 है है हे यह इने जगह प्यार बबढ़ी गलती कर देए आदमी ओक भार का रूस से भी बढ़ी गलती है दो अलकिन घाने का टाइम हो गया है उसके आने से पदें से कांट ताकर दो क्या हुआ दस दिन हो गए माल बेचे हिसाब किताब नहीं देखना है का अहीं माल किताब नहीं देखना है का कहानिया सुनाना बंदकार आके मिल ले मालिक मालकीन आ गई है मालकीन आ गई है कि रुट जाओ सब लोग फिकाओ क्या रे तुम लोग ऐसे खड़े हो काम खत्म हो गया क्या अरे तुम तुम तो आप सुनो जी पता है यह लड़का कौन है तुमने उस दिन कहा था ना सुन्दर्ता के बारे में जब मेरी शादी होई थी ना तब इन्हों ने ये जेवर मुझे पहनाया था इसलिए वो मेरी जान से भी ज्यादा प्यारा है अरे तुम भी खाओ ना जहां बुरे लोग होते हैं वहां अच्छे लोग भी होते हैं तुमने ये साबित कर दिया है तुमने उस दिन मेरी मदद की मेरी जुबान से तो एक शब्द भी नहीं निकल रहा था आज हमारी शादी की सालगिरा है आज मैं तुम्हें अपने हाथों से खाना खिला रही हूँ ये मेरी खुशकिस्पती है तुम यहां किस काम से आयों ये मुझे नहीं पता है लेकिन इन्होंने मेरी बात कभी नहीं टाली है सही कहा ना आपकी बीवी का घहना चला गया तो इनको लगा कि इनका भविश्य चला गया फिर इन बच्चों का भविश्य क्या है वैसे मेरी बीवी किसी की तारीफ नहीं करती है तेरी कर रही है तो तुझ में जरूर कुछ है इस बच्चे के साथ साथ सब को छोड़ दो अरे ठोटू आ गया अरे सुनो अपनो छोड़ आ गया बड़ी मा छोड़ आ गया सच में हा गया चलिए देखो छोड़ आ गया मैंने कहा था ना कितने दिज़ों बाद तुझे देख रहा हो कोई बात नहीं आप दुसका ख्याल रगिए अरे बाबु को बिठाओ कालमनी के आदमी बहुत बड़े राक्षस है बेटा उनके बारे में जाने बिना तुमने हमारी इतनी बड़ी मदद की बेटा यह ऐसान जिन्दगी भर रहेगा लेकिन हाथ चोड़ता हूँ बेटा तुम यहाँ से जल्दी से चले जाओ एक चीटी भी हाती को मार सकती है अगर हम डरेंगे तो बिल्ली भी हमें शेर निज़र आईगी मैं आपके साथ हूँ आप लोग बिलकुल मट डरी है ठीक है बेटा बैया कालमानी के आदमी मुझे बहुत परिशान करते हैं बहुत डर लगता है बैया जोती बेटी तुम ठहरो ऐसा कुछ नहीं है तुम चले जाओ बेटा तुम चलो बेटा आगे वो तुमारी दीदी का लगी नंबर पुछो हाई दीदी हाई दीदी आपका लगी नंबर क्या है कल फिर यहीं मिलूंगा बाई बच्चू देखो कार्टिक मैंने जो किया वो गलत था लेकिन तुमारा इस तरह मेरा पीछा करना यह सही नहीं है महरबानी करके यह सब छोड़ दो पूरी टोली की टोली तेरे पीछे बड़ी है तु एक के पीछे पड़ेगी तो तेरा क्या चला जाएगा मेरे पापा बहुत बड़े गुंडे है मरवा दूंगी तुम्हें इसने सबको धोका दिया है अब देखते हैं यह कहां जाएगी क्या बात है बाग करा रही है क्या हुआ वहां वह वह गदे करें प्लीज मेरी हेल्प कर दो प्लीज उसका फाइदा उठाते हैं इतनी दूर रहेंगे तो डाउट नहीं होगा उनको मेरा कोई संबन नहीं है तुम्हारे साथ इतना ठीक है उनसे जागर पूछो ना हां तुम्हें इसका फाइदा मत उठाना हां तुम्हें दुर्गामा की कसम तुम्हें दुर्गामा जिन्दगी बर ऐसी रहा ना मैं मरते दम तक तुम्हारे साथ नहीं छोड़ूगा एक सूचार फीवर है सडेनली जो नहीं देखना था वो तुम्हें देख लिया है क्या बेटा डॉक्टर साइबा चाय पीचे है ठांक्स वैसे बुच्ची ठीक तो है ना डॉक्टर अच्छानक से कुछ देखर वो घब रा गई है दवाई से ठीक हुच्छाई कि किसी चीज का इंफेक्शन तो नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है सब उसी की वज़ा से हुआ अब वो मेरे हाथ से नहीं बजेगा एंग आपने आपको समझते क्या हो तुम्हें अपने पका हिल लिया गुंडे कहीं के सब कुछ दुमानी मैंजे से ववा पता है कले एक सोचार बुखार हो गया था सुनो अगर कर्व से दिखाई दिये ना जान से मार दोंगी सुनो जाओ किल अगरोल में पुता मैं में सुनो कैंस किल दिया रड़िया पर पिर Nos V दोंगी किवरोल में रङ के हैं वheit हुआ है तंदानी आम बारे घरना नारे यठनार नारा तंदानारी वैच्छ साथ निपाने के बात की थी ना निपाओगे कि आ को फोन देना मां मामाजी का फोन है हलो अभी कोड से बाहर आराया हूं उनका रिलीज डेट अनाउंस हो गया है बहुत खुश हूं दीदी हलो अलो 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 कि आ कि आ कि आ कि आ कि अ कि आ कि आ घुट जा बेति कौन है यह अरी इसे नहीं चानती है अब बुलुची कि इसदो नहीं युद्री चाहिए मैं बहुत टेंशन में हूं मा प्लीज मुझा अकेला छोड़ दो किसी ने तुम्हारे पापा की बारे में कुछ कहा कहेंगे क्यों नहीं कहेंगे बात ही है कोई नई बात थोड़ी ना है यह अबूलो जी की बेती है यह अबूलो जी की बेती है सब यही कहते रहते हैं जैसे जिल से बड़ा काम करके आ रहे है इरिटिशन से हैदेक शुरू हो ऐसा कहतो दिया ना इसने। राज जाती ये तो सुबह आती है। सुबह जाती है। रत होती है। लेकिन आपके पती इतने साल नहीं आए। इन जार तिवारीों के बीच आप ने उनके बिना ही संचार बसा लिया। फिर्फ उनकी यादों के सहारे। आपने इंतजार में जिन्देकी बिता दी और मैं बड़ी हो गई आपने उनसे मंगल सुत्र बनवाया इसने बदाश कर रही हो मेरी माँ और मेरे पापा दोनों मेरी लिए सिर्फ आभी हो सुरी यार थोड़ा लेट हो गया कोई बात नहीं अरे तुम रों क्यों रही हो मजाग सूछ रहा है रुब बताता हूं अच्छे अच्छ से आपकी उपर से काला साया हट गया है और आप दोनों बंधन में बन गया है मा के दया से आपको बहुत जल्दी पुत्र रत्म की प्राप्ति हो माantage बुम रहाँ माई है? अरे बाहँ मतिव की आपको प्राप्ति वहा रहारो हमारी सिंदगी उचाड़कर दीदी के साथ मसे खता है राख में मिल जाएगा ये कीडे पड़ेंगे ऐसे देखना क жиз कर से खता है पिर वगन मिल जाता ये आफ। कि और था रहला इंग इंगभव हो इंग पर चब चबड़ और नहां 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 कि अर और अगयो इंग और उहां क्या है वो कार्थिक उमंग राज के पास से बच्चों को छुड़ा कर हीरो बन गया है अरे बेटा लेट कर पढ़ोगे तो कुछ याद नहीं होगा बैट कर पढ़ो तीबी जो बोलती है सुना अब उटके बैट जाओ अरे मालिक अरे मालिक अरे मालिक अरे मार्ण से बार्द कर समझा और मनी ने छीना हो या लिया हो जब तक वापस न करें लेना मत किसी के दम पे तुम लोग मुझे आख दिखाओगे लगता है काल मनी का डर निकल गया है देखो शराफ़त से बोल रही है अगर तुमने हमें कुछ किया तो मैं कार्तिक भाईया को फोन कर लोगी अरे सरकार अब इसके भीपर निकल गया है अब देख मेरा कमाल कि इसे उठाओंगा तो भुदा जाएगा काल मनी के खिलाफ जो भी जाएगा उसका अंजाम क्या होता है पूरे गाउंबालों को दिखाओगा मरें! कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ हुआ है झाल माहिण हुआ है जाँ जाась जाँ भी भी हुआ है जाँ है ाँई कालमनी के सामने बहुत उचल रहा था ना मेरे खिलाफ जाने का अंजाम क्या होता देख अपनी आखों से बेटी जोगा जोभी पेरी खिलाफत करेगा सब का हश्रा ऐसा ही होगा साहब साहब इतना सब कुछ हो गया अभगवान के लिए इस बच्चे को तो बख्च दो साहब जा उसे भुला के ला नहीं तो हर घंटे एक की लाश किराऊंगा ऐसा किसे बाले अब अब उन्रेश से मिलना कैसे भी उन्से ब्लों वहां बहुत अनार दो रहा है भात अनार दो रहा है देखो मैं जीजाए जी के पास जा रहा हूं बात करता हूं ठीक है बहुत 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 देखो हीरो आ गया बहुत बात करता है बहुत आ एक मालुट थे पास जा पास बढ़ाए जीक है बहुत देखो हीरो आ रहा हुत बात कि दिए में योतिनाम है ना कि करना के वाई करना अ चोटो ने तेरे बारे में बताइया तुझा आइस्क्रीम बहुत पसंदेना हां मुझे बहुत पसंदे नेक्स टाइम पार्टी करेंगे क्लिब रखर जे करका दोया है प्लिष में ही बना कि नए्भा कि उड़िए तर्डिक मार्ते जर्डिक मैं देता हुँ़ झाल छिए ए्जर बाज अजर इस झाल जो जो झाल ना तुम लोग जिसी के बल पहुँ चल राया थे ना तुम लोग इसे मार्के इसकी समाधी यही बना दूँगा है कोई सामने आने वाला तू कि मैरे थूके हुए को यह लग जाओते जाटते हैं और इनके लिए कुम मेरी खिलाफत करेंगा काल मनी हुमैं एक चटान की तरह है जे अंटे इन ना रिख लुदाद नुदा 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 है साहफ बत्मारो साहफ अब इस पापी का सर्वनाश होके रहेगा कि रहेगा पापी कस रहेगा है रहे गजब वी आफ टाएका कि रहेगा है कि रहेगा है मौत सामने खड़ी है फिर भी इसकी आखो में डर नहीं है जल्दी से इसका कुछ करो भाई अल्दी से इसका कर छिश. इसका कि दोचे देट आले में खजसे इसका सोबोपना खजसे इसका करें। अल्दी अल्दी आट देन! कि कि अः गय है मेठा गदम कर दो इसराक्षाश्तू पुर्ण आमाद लिखे वेटा वेटार वेटा अए, इसे स्च अागझ 니 क्यारे भारगव गाहों में सब लोग कैसे हैं हाँ उनका क्या है सब ठीक है और हमारा रामबुलू वो भी ठीक है गाहां चलो सब को देखने का मन कर रहा है हाँ ठीक है दीदी है न वो आपका मंदिर में इंतजार कर रही है वो आपका मंदिर में वो आपका रही है देखो बेटी, जो होना था वो हो गया, अपनी तबियत क्यों खराब कर रही हो? जो चला गया उसके पीछे अपनी सिंदगी तो नहीं छोड़ सकते? मेरी बात मानकर आगे का कारे करने के लिए तैयार हो जाओ, पिंडदान नहीं करेंगे तो आत्मा को शांती कैसे मिलेगी? इस तरह घर में रहना आशूब होता है, मालिक जो बोल रहे हैं उसे समझो मुझे आशोब बोलता है मुझे आशोब बोलता है पिंदान करने के लिए बॉल रहे हो मैं सही रहूंगी नहीं मैं चाहूंगी संदूर बिता जी उसका सर लाकर मेरे सामने रखो उसके बाद उसके खून से नहाऊंगी मैं उसके मास से अपने पती का पिंददान करूँगी मैं तब कुछ दिनों से कुछ गरों में धीपक चलाने वाला भी कोई नहीं बचा जिस भगवान की पूजा की उस भगवान ने भी हमारी तरफ नहीं देखा चोटे-चोटे बच्चो को बेरहमी से मारा तब आया एक अंजान नौजवान जिसने अपनी जान की परवा किये मिना हमारे लिए लड़ता रहा वीच साल पहले जिस तरह आप खड़े हुए थे ठीक उसी तरह आज वो खड़ा है मालिक इतना सब कुछ होने के बाद वो MLA कार्तिक बाबु को नहीं छोड़ेगा कार्तिक बाबु बहुत अच्छे इंसान है उन्हें कैसे भी बचा लीचे आप लोग धर्मत मैं हूँ ना सब लोग उसके इतनी तारीफ कर रहे हैं मतलब लड़का अच्छा ही होगा एक कामकरों से खाने पर बुलाओ पुन से लड़के को जीजा जी वही कार्तिक बड़ी मा कैसी हो सालक राता तुम्हें देखे बिना ही मर जाओंगी अंदर चला बड़ी मा कैसी हैं आप तबियत तो ठीक है न अब बेटा आ गया है तो घर में रौनक आ गई है बस अब पोती की शादी हो जाए तो मैं चैन से मर सकूं जरूर कोई अच्छा रिष्टा मिलेगा तो करेंगे न अरे वो कार्तिक को खाने पर बुला रहा है वही उसकी बेटी के पीछे पड़ा है यह उनको पता नहीं सच बताओंगा तो जीजा जी कैसे रियाक्ट करेंगे पता नहीं आज नहीं तो कल जीजा जी को पता चल मैं बता दूंगा आज ही सब बता दूंगा सच्छा ही आप बरदाश्ट नहीं कर पाएंगे इसलिए अब तक नहीं बताया मेरे जैसा कोई है यह जानकर मुझे बहुत खुशी हो रही थे और अब पता चला है कि वो मेरी बीटी से प्यार करता है तो मेरा खुन खुल रहा है प्यार में आपको सब कुछ स्वर्ग लगता है और वही शादी के बाद आपके जिंदगी उस प्यार के वज़े से नर्क बन जाती है यही सच्छा ही है मेरी बीटी मुझे बाप के रूप में कबूल नहीं करेगी और फिर कल उसको मनाई मेरी वज़े से मेरी बीवी ने जो तकलीफें उठाई है मैंने चाहता के मेरी बेटी भी वैसे ही तकलीफ उठाए अब दुखी की होते है मालिक मार देते उसको अगर उसे मारना होता तो मैं कब का मार चुका होता मालिक छोटा मूँ बड़ी बात आप बेटी के बारे में सोचिए आप ही तो कह रहे थे कि लड़का अच्छा है अच्छा लड़का अगर पास में रहे तो अच्छा होता है अगर घर के अंदर आ जाए तो काटे जैसे चुबने लगता है और जो जनता के लिए जीता है ना वो चाहे कितने भी कोशिश कर ले आपनों को कभी सुख नहीं दे सकता है कभी सुख नहीं दे सकता है पती जो कहे वो मानना पत्नी का धर्म होता है पर बच्चों की परवरिश के जिम्मेदारी सिर्फ मा की होती है जो हुआ उसमें जितनी गलती बेटी की है उतनी ही गलती परवरिश करने वाली मा की भी है जो होना था सो हो गया अब जो भी करना है वो सोच समझ कर गीजिए बारगाव मैंने जो कहा वो जोश में कहा पर तुम्हारी दीजी ने जो कहा वो पूरी तरह सोच समझ के कहा होश वहास में कहा उसके और उसके घरवाले मेरे दिल की बात समझ जाएं इस तरह पेशाना तुम तुम लोग जाओ तो लगना चाहिए शादी के पत्रिका देने गए हो यह आपकी बेटी है बहुत सपने देखे होंगे न आपने अलाद के लिए सपने तो हर कोई देखता है नॉर्मल बात है शहर में मर्डर करना भी नॉर्मल बात है ऐसी बात पर डनना भी नॉर्मल है हमारे जीजा जी ने भी बहुत सारे सपने देखे हैं बात सुनाई दी पर स कर दो आख जा रही हो कोलेज जा रही हो कर रहा है अब इस्टार्ग को पानी डाल रहे हो ऑधे सूख रहे हैं अरे इसने इतनी बार फोन क्यों किया ये लोग कौन थे पापा थे रही लिए आये थे किसलिए आये थे बड़े शरीफ लोग थे बहुत ही तमीज से बात की बात को लंबी नहीं खीचनी चाहिए एक बार जाके बात कर क्या बेटा मालिक इसको है से करेंगे ना तो हो जाए ना आपके आदमी मेरे पापा से मिलने गय थे इसलिए मैं आपसे बात करने आया था बेटा बैठ कर बात कर लो कोई बात नहीं आँटी आपकी बुझी और में एक दूसरे को पसंद करते हैं इससे ज्यादा और क्लारिटी नहीं दे सकते हैं इससे सुचाफ कैसे करना है मालिक मेरे बेटी को अच्छी संदगी देना चाहता हूँ जो तुम नहीं दे सकते हैं मतलब मैं कुछ समझा नहीं अभी तुमारी समझने की उम्र भी नहीं है बेटा आपकी तो समझने की उम्र है न आपकी भाशा में बात करते हैं छोटे बड़ों से कैसे बात करते हैं माने सिखाया नहीं क्या हमारे दर्वाजे पर खड़े होकर हमसे ही ऐसे बात कर रहे हो अगर तुम्हारे माबा खुद है तो अपनी बेटी ऐसे ही किसी को दे देते आप जो कह रही है वो हंडेट बाता और अंडेस्टेंडिंग है आँटी वो अगर कह दे कि मुझसे प्यार नहीं करती तो मैं यहां से चला जाओंगा अगर हमारे सिक्के में खोट हो ना तो बाते सुननी पड़ती है मतलब मलती हमारी है हमारी बीटी पर नज़र डाल कर इसने बेज चुरा लिया और हमें पानक तक नहीं लगी सेटलमेंटी सही है यह बताओ मभश में क्या बनना चाहते हो किसान बनूंगा अंकल खेती बाड खेती बाड़ी से अच्छा और क्या हो सकता है अंकल और एक किसान के आगे तो हर कोई चीटी से भी छोटा है हमारे घर की इजट अगर मैंने तेरे हाथ में दी तो तुझे हमारी हर बात माननी होगी कॉलेज, घर, हमारी बेटी के लावा तेरे दिमाग में और कोछ नहीं आरा चाहिए पडोस में कोई मर रहा हो या कोई तकलीफ में हो उसकी तरफ नहीं बलकि मेरी बेटी के तरफ ध्यान देना आपकी उम्रे के साथ आपका दिमाग भी काम करना बन कर रहा है आपकी बिटी से प्यार करने के बदले में अपना कैरिक्टर बदलूँ यह नहीं हो सकता बदलना होगा नो महीने कोख मेरा करजनम देने वाली मा जो चीजान से चाहती है कोई आच नहीं आने देती है उसके हर ख्वाइश पूरी करने की पूरी कोशिश करती रहती है ऐसे ही कोई अरागेर आकर लव कहकर खीच कर ले जाएगा तो क्या हम लोग चूडिया पैन के बैठें और खामोश रहेंगे बदलना होगा यह बात है तो आपकी बेटी और उसका प्यार दोनों नहीं चाहिए मुझे भी तुम्हारा प्यार नहीं चाहिए वो मेरे पापा है उन्होंने मेरे लिए तुम्हारी तरफ एक कदम बढ़ाया है लेकिन उनकी वाते तुम्हारी दुमाग में नहीं गुस रही तुम्हारा भरोसा तोड़ दिया लेकिन तुम्हें ठैंक्स कहना चाहती हम तुम्हारी वज़े से मुझे पता चला मेरे पापा मुझसे कितना प्यार करते है तुम ही मेरी जंदकी हो और मुझ में तुम ना रहो तो नहीं जी सकता मैं जैसा था तुमने वैसा ही प्यार किया था लेकिन अपने पिताशी के लिए मुझे बदलने को कह रही हूं अगर मैं सच में बदल गया तो शायद तुम मुझे पसंदना करो कितना प्यार कितना थे था तुम ही मुझे। झाल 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 कैत्री क्या है जी? हमारे बेटी को जो हमें पसंद है वो दे या फिर जो हमारे बेटी ने पसंद किया उसे वो दे? हम चाहे कुछ भी दे पर हमारी बेटी सिंदकी भर खुश रहनी चाहिए हमारी बेटी खुश रहनी चाहिए खुश रहनी चाहिए क्या हुआ जी? क्या हुआ जी? क्या हुआ जी? क्या हुआ बात करने चलते हैं तुम तेयार हो जाओ क्या हुआ जी नमस्ते जी नमस्ते आये आये पेड़ों के सामने घर है या घर के सामने पेड़ है कमाल की बात किया यह हम जैसे अलाज से प्यार करते हैं वैसे ही पेड़ पोजों से तुम बचपन से आकर लगाता था और देखभाल भी करता था पेड़ पोधों के बिना मनी ही नहीं लगता ए श्री उट आए आये आये बैठिये यह मेरी बेटी है नमस्ते आप यासी हो बेटी ठीक हूँ आपको तो सब पता ही है मैं अपनी बेटी को तकलीफ में नहीं देख पा रहा हूँ तो वो जो चाहते हैं अगर वो कर दें तो अच्छा रहेगा अब हम क्या कहीं आप बड़े हैं आप समझते हैं लेकिन हमारा बेटा बिना कुछ सोचे किसी के भी मामले में उलच जाता है उसे मैं कितना समझाती हूँ लेकिन वो सुनता कहा है उसके बविश्य के बारे मैं स प्यार करने के लिए सिर्फ दिल ही काफी है, पर शादी के लिए एक दूसरे को समझने के लिए जितनी उम्र होनी चाहिए वो उम्र अभी उनकी नहीं हुई है एक छूटी सी बात पर दोने एक दूसरे पर उंगली उठा दें तो फिर जिन्दगी पर एक दूसरे के साथ कैसे रहेंगे इसलिए कुछ दिनों के लिए हम उन्हें यहां से दूर भेज देते हैं मुझे यकीन है मेरी बेटी कार्तिक को बदल देगी अबलू जी आप सही है आप जैसा कहेंगे वैसा ही होगा स्टर्थ सौरी सौरी किसे अवर्ड unique सौरी खूरी खूरी शड्यार इसक्राइब घ्कामंट जाय प्यास तक है जो हम से हैंगे है जाइ जा जाइ जाइ पोड़ जाइ उत जाइ झाल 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 झाल, झाल झाल यहाद बहार निकालो तुम्हारे साथ ही रहूंगी तुम्हारे साथ ही रहूंगी तुम पागल हो गई हो कोई देखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा जाओ हॉस्टल पर जाओ मैं वहां आके मिलता हूं बात को समझो कार्टिक प्लीज मैं यही तुम्हारे साथ रहूंगी किछ के तुँगा बार जाओ कि अब जो भी बोलो मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगी प्लीज कार्थिक अब यार बात को समझो जड़ा प्लीज प्लीज मैं यही रहूंगी थार्थिक कार्थिक क्लीज? क्यों MR और्र स्ष्रल्ली प्लीजे बीजगे egal छलो जा कर में वह व्युक्रों प्लीज मлек। कार्थिक क्यों सेंड के वे में बीक कि अ क्या है प्लीज ्क्लीज पलीज मेरे ममी पापा ने क्या कहा था कि जब तक मेरी पढ़ाई पूरी नहीं हो जाती है हम दोनों साथ ही रहेंगे तुम्हें भी पता है ना लेकिन ये कैसे हो सकता है बात को समझो जरा तुमने मुझे ऐसी वैसी समझाए क्या जो मैं कुछ करूंगी मुझे सच सच बताओ तुम् ठीक है आज से हम दोनों एक साथ ही रहेंगे हुश अरे तबियत तो ठीक है लेकिन अगर आप उसे छोड़ देंगे तो उसकी मेंटल इस्थिती बिगर सकती है सेर जरा ध्यान रखना होगा आपको ठीक है डॉक्टर साहब जी चलता हूं क्या सोच रही हैं आप बेटी ने उसका सर ही तो मांगा है लाकर दे दीजिए फिर सब ठीक हो जाएगा मैं जो कह रहे हैं उससे समझने की कोशिश कीजिए इलेक्शन होने में 30 दिन बाती है और हमारे पास टाइम है और आप अपनी बेटी के लिए हत्यार उठाईए कर दो मुझे, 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 मुझे कॉफी कार्थेक कॉफी कार्थेक कॉफी चाहिए कॉफी चाहिए कॉफी चाहिए कॉफी चाहिए कॉफी चाहिए मुझे अले चुपरो हुश्री चली जाओ तुम शांती से सोने भी नहीं देती कॉफी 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 चाहिए शुगर नहीं है अच्छली कॉफी जैसी नहीं है कॉफी चाहिए कॉफी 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 कार्थिक, एक मिनट हाँ कर दो कर दो है बुची ए मोटी हाँ, मैं कालेज जा रहा हूं क्या रही हो हम दो पर मैं खाना काकर आराम से सो जाना हाँ ठीक ना कार्थिक क्या हुआ क्या हुआ क्या रही हो पैक टलेकर आना पैक टलेकर आना पैक टलेकर आना पैक टलेकर आना हाँ भाईया लेडिस पुली क्या चाहिए आपको वो क्या है ना वो मुझे अच्छा ये कौनसा फ्लेवर चॉकलेटिया औरेज वो स्टॉक खेतम हो गया पैसर बनाना फ्लेवर है वो धूक्या वो धूक्या है मोटी क्या हुआ वो अप्रे मुझसे ये सब नहीं होगा मैं सबसे ज्यादा अपडेट होना चाहता था तुम कैसे भी अट्डेस्ट हो जाओ ए पतलू शादी के बाद तुम्हें ही ये सब करना होगा अरे ऐसी बात नहीं है शादी के बाद तो मुझे ही करना है न ये सब तो कहां गई होगी ये हालो ये पागल कहां गाएब होगी तुम बिना बताई चली जाती हो इतनी आसानी से तुम्हें कैसे बता दो लॉंच टाइम पे नौवटल थीटर के पास ठीक है ओके बाए रख दिया हापी बर्थडे का अर्थिक ये पढ़कर तो वह बिल्कुल शॉक हो जाएगा पूल साइड बुक किया है तौप फ्लोर मैं रेडी है पाप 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 ये थी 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 सुधा क्या तुम्हारा लव प्यॉर है कार्थिक का तो है प्यॉर लव मेरा पता नहीं प्यॉर लव का क्या मतलम है तेरा खाना बनाता है ना कपड़े दोता है ना शॉपिंग के लिए लेके जाता है ना कोल्ड बगेरा दिलाता है ना एई बताना तु तो गिगर के ये दूसर को भी दाल रही है सुधा लेट हो रहा है एक बार कार्टिक को फोन करो ना कि अब कि अब कि अब कि कि अब कि अब पुझ्जी नाराज लगती है वह वा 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 क्या लोकेशन है कमाल कर दिया सप्राइज बोला तो कुछ और समझा था है तुम यहां आए उसके लिए थांक्स ऐसी बात नहीं है सोना ओओ यह क्या हुआ यहां यहां कब से तुम्हारा वेट करी थी तुम्हें इसकी बिल्कुल परवा नहीं है मेरे साथ खुशी बातनी के लिए तुम्हारे पास टाइम ही नहीं है मैं कुछ कहूंगी वो भी तुम्हें समझ में नहीं आएगा आज तुम्हारे लिए मैंने कितनी सारी प्लानिंग की थी लेकिन तुम्हें वो सब कुछ स्पॉय कर दिया सोचा था वक्त खुशी से गुजर जाएगा लेकिन गाओं में जो कहानी खत्म हो गई वो मेरा पीछा करते हुए यहां तक आ गई कास्टेक कि मैंने तुम्हें बहुत दुख दिया अगर जीवन साथ ही तुम्हारे पास ना हो तो जिंदगी का कोई मोल ही नहीं है यह मा को देखकर पता चला कार्दिक मेरी सारी हरकते तुम्हें पहले अच्छी लगती थी तो फिर अब क्यों नहीं लगती है अब ऐसा क्या हो गया ह यह शायर मैं ही ज्वार्थी हो गई हूँ मुझे बस तुम चाहिए प्लीज मेरा साथ कभी मत छोड़ना का तुम्हें कार्थिक साथ में चले होस्टल के पास क्यों लेकर आयो आज से तुम यहीं रहोगी मेरी सुना यह तुम्हारे लिए सेफ है ओ समझ गई तुम मुझे जेल नहीं पा रहे हो इसलिए डारेक्ली नहीं बोलकी इंडरेक्ली लिए कर रहे हो है ऐसी बात नहीं है मेरी बात तुम्हें जरूरत नहीं है कि समझने की कुशिश करो अच्छी तरह समझ के मैं तुम्हारी फीडम के बीच में आ रही हो ना इसलिए कि मुझे बेना बताए यहां हॉस्टर लेकर आगए जा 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 देख लेना कि उस बेचारे को मारा था तो देखा नहीं गया है मैं वहां बात करें थी उसे अंसुना करके एक अंजान आत्में के लिए चले आए वो ज्यादा जरूरी था क्या सेंस की बात करो जब देखो अपनी पड़ी ही रहती है चलो जाओ समझने की कोशिशी नहीं करती असरफिश कहीं की को आनो तम लोग हुझे यहां क्यों लेकर आयों कहारतिक कहा है चुप हमारी छोटी मालकिन का सिंदूर मिटाकर तेरे साथ गुलचर्रे उड़ा रहा है हमारे घर की खुशियां उजड़ गई महिंदी का रंग उतरने से पहले ही वो विद्वा हो गई तेरे कार्तिकी वज़ेसे प्रिया असकी लवर को उठाकर ले आया हूं आखेर हो कौन तम लोग आया ते फीला क्यो रही है भादा चिला के तो यह काट दूगा झाप पुझी हुआरे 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 दुटारे अफजरे छोराओे अपुणत फिराओे हुआरे मैंसे भाग क्यों रही है? साथे! मैंने जो सुना, क्या वो सब सच है कार्थिक? तुमने जो सच सुना, उसके पीछे एक लड़की की जिन्दगी पर बात हो गई मैंने जिन्दगी लेख वर एके लן धवी की बेखने कर रहे हो पांदरा दिनों तक युद्ध चला था लाखों लाशें कुरुक्षेटर का युद्ध धर्म के लिए हुआ था मैंने भी जो किया वो धरम के लिए जिया गो मुर्ण करे नहिंग करें आुम करें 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 झाल झाल क्या हुआ बेटी कार्तिक का साथ नहीं जाहिए मैं जो कह रही हूं पूसच है इतने दिन उसके साथ रही तो समझ में आया कि उसे नहीं बदल सकती मेरे लिए कार्तिक सही नहीं है मेरे अंदर मा की तरह सेहन शक्ती नहीं है मैं परदाश नहीं कर पाऊंगी ऐसी जिंदेगी मुझे नहीं चाहिए पापा जैसे तुम्हारी मर्जी है हर प्रेम कहानी में बड़ों की वज़े से प्रॉब्लम होती है प्यार में धोका होता है पर प्रेम कहानी में डर है श्राप है उसके पिता के रूप में डर है मुझे कुछ हो जाएगा इस बात का डर है मरते दम तक हमारे बीच प्यार करने की बाते होती है लेकिन वो बाते सिर्फ बाते ही रह जाती है अब मैं उसका डर कैसे मिठाओं और मेरे प्यार को खत्म कर दो इतनी शक्ति मुझे में नहीं है नहीं है मुझे में लेकिन वाते है कैसे जी सकों ये घम कैसे पी सकों तेरे बें कैसे रह सकों ये दर्द कैसे सह सकों तेरी आद दूर से जाती है नहीं धड़कने सुकूं पाती है नहीं ये महबत है एक दोखा कोई करे ना कभी ये महबत है बेगानी ये किसी की ना सगी तुझे बें कैसे जी सकों ये घम कैसे पी सकों क्सक्टे उच्चा उच्चा कि तुरह ऐसा रहेंगा उस लड़के ने पागल कर दिया तुम्हें ज़ो ज़ो ऑड़े तब्दस में जोड़ो जोड़ो देखो ना कैसे फागल होते जा रहा है मैं इसे ऐसे नहीं देख सकती हूं जोड़ो उसे मादगार्ट नाम आप कैसा शान्द रह सकते हैं? आप कुछ बोलिए मैं इसे अपने पिटरेशी क्यों ले रही है? ए बगवान में क्या करूँ? जाते हैं वो प्यार की रस में तोड़के साथ जीन मरने वाली कस में तोड़के जिसके सबने देखे थे वो सबना ना रहा कोई इसे जग में यारो अपना ना रहा जाते हैं झाते हैं तोड़के साथ जाते हैं तोड़के कैसे रह सको, ये दर कैसे सह सको तेरी याद दूसे जाती है नहीं, धड़कर ने सुपाती है नहीं ये महबबत है एक दुका कोई करे ना कभी ये महबबत है बेगारी ये किसी की ना सबी वक्त बड़ा बेराहिम है क्यों मिलाता है और क्यों अलग करता है इसका कोई पता नहीं आप ग्रेट है कार्तिक इतनी बड़ी लव स्टोरी में मैं क्यों नहीं हूँ जलस फील होता है ओके इसका कोई नहीं हूँ कि अचाएप बड़क किसी नहीं होता है उाप बड़क का किसी नहीं है जलस लगवाई स्टोरी में मैं किसी किसी की किति आप गे है झाल झाल बाबू बाबू मेरा है माजी इसके बारे में आपको पता है हाँ वो रोज आकर कबुतरों के साथ वक्त उसार कर चली जाती है मैं मरते तम तक तुम्हारा साथ नहीं जोड़ा मैं मरते तम तक तुम्हारा साथ नहीं जोड़ा और मुझ में तुम्हारा रहो तो गी नहीं जी सकता मैं जैसा था तुम्हें पैसा ही प्यार किया था ऐसी जिंदगी मुझे नहीं चाहिए बाबू मेरा है बता नहीं किसने क्या पाप किया उस बच्चे की सर से बाप का साया चीन लिया बेचारी अकेले जिंदगी काट रही है अबूलू जी अबूलू जी अबूलू जी अबूलू जी हां कार्तिक आप ने जिसे ठुक्राया वही कार्तिक काँ है वो अबूलू जी अब लोजे वाँ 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 ताली भयाओ मेरा में सब्गोंगने चलेंगे क्यों बड़े साब अपने बेटे को सुनहेरी जिन्दगी दोगे कह कर ले गए थे मुझे ठुकराया कोई बात नहीं लेकिन आज उसकी हालत का जिम्मेदार कौन है अब तक उसकी जिन्दगी में मैं क्यों नहीं आया पता है आपको सोचाता है वो कहीं पर भी होगी लेकिन खुश होगी आपकी बेटी को मैं कैसा देखना चाहता था पता है उसके माथे पर एक प्यारी सी बिंदी होगी एक छोटा बेटा, एक बेटी, उसका पती साथ हो बहुत खुश देखना चाहता था आप ही के सामने सिंदुर के बिना ची रही है वो चे, कैसे इंसान है आप क्या कहा था आपने? कि मैं उसके लिए करेक्ट नहीं हूँ? मैं अभी भी बोल रहा हूँ, मैं ही करेक्ट हूँ उचे, उचे अब ये मेरी पत्नी है जो करना है वो कर लीजिए उस दिर अपनी बेटी के लिए मैंने तुम बदलने को कहा था तुम ठुकरा कर चले गए साथ वे रहोगे इसलिए भेजा था नहीं रहे और आज मंगल सूत्र बान दिया उस दिन जब मुझ पर चलाए थे तो इसने विरोध किया था फिर बाद में कहा कि ये तुम्हेरे साथ नहीं रहेगी और अब मंगल सूत्र पहन भी लिया और सरजुका के स्विकार कर लिया अब तुम एक दूसरे के साथ रहना चाहते हो तो हमारे लिए इससे बड़ी खुशी और क्या होगी दुनिया में कोई भी बेटी का बाप सिर्फ इसलिए लड़ता है ताकि उसकी बेटी खुश रह सके हाँ बेटा इस सफर में तुमने बहुत कुछ पाया हमारी बेटी भी बहुत बड़ी हो गई कितनी बड़ी बता है तुम्हें हॉस्पिटल में इस बच्चे के माबाप इसे छोड़कर चले गए और इस सनाथ बच्चे को इसने मा और बाप दोनों का प्यार दिया लोगों की बातों में आकर तो राम ने भी सीता को जंगल में भेर दिया था तुमने जो देखा वो जूट था पर उसे सच मानकर भी तुमने मुझे मंगल सुटर पहना है बहुत दुखती आए मैंने तुम्हें और जिंदगी भर ऐसे ही साथ रहना है आखरी सांस तक मैं तुम्हार साथ दोड़ी कारते है झाल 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 झाल